नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 9 October 2021 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है शनिवार का है, शुक्ल पक्ष की तीसरी तिथि है, नक्षत्र विशाखा है, योग प्रीति है। दिन का जो करण है वह गर है और जो रात का जो करण है वह वनी है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा प्रातः छः बजकर इक्कीस मिनट से लेकर सात बजकर उनचास मिनट तक। अभिजीत मुहूर्त दोपहर ग्यारह बजकर पचास मिनट से लेकर बारह बजकर अड़तीस मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय या फिर काम आप आरंभ कर सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वो शुरुआत होगा सुबह नौ बजकर सत्रह मिनट से लेकर दस बजकर पैंतालीस मिनट तक और यमगंड काल दोपहर एक बजकर बयालीस मिनट से लेकर तीन बजकर दस मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है, यह चंद्रमा तुला राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा सुबह ग्यारह बजकर बीस मिनट के बाद वृश्चिक राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा शुक्र के साथ युति योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आज के दिन रवि और बुध की युति होने जा रही है कन्या राशि में। उसी प्रकार बुध और मंगल की भी युति होने जा रही है कन्या राशि में। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा उसके बारे में अब हम चर्चा करेंगे। सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। सुबह ग्यारह बजकर बीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके अष्टम भाव में भ्रमण करेगा। तो आज का जो दिन है आपके लिए सुबह का जो कालावधि है शुभ फलदायी साबित होगा। आपके अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ आज आपकी हारमोनी बहुत अच्छी देखी जाएगी। दोपहर के बाद का जो समय है थोड़ा सा सेहत के ऊपर ध्यान रखना ज़्यादा आवश्यक होगा। उसी प्रकार आपके षष्ठ भाव में रवि और बुध की युति भी होने जा रही है। तो दो तीन बातें उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान दीजिए। आज के दिन अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ पर कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग वगैरह होने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बन रही है। उसी प्रकार मंगल और वक्री बुध की भी युति आज के दिन आपके षष्ठ भाव में होने जा रही है। तो आने वाले दो से तीन दिन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं, खास करके आपके सेहत के बारे में। सेहत के बारे में ध्यान रखना बहुत ज़्यादा आवश्यक होगा। अगर आपको सेहत के बारे में कुछ प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस हैं या फिर उसके संदर्भ में कुछ संकेत अगर आपको दिखाई दे रहे हैं, कुछ लक्षण अगर आपको दिखाई दे रहे हैं, तो उसके ऊपर तुरंत काम करना ज़्यादा आवश्यक होगा। जहाँ पर आप काम करते हो, नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, वहाँ पर ऑफिस पॉलिटिक्स जिसे हम कहते हैं, उसके संदर्भ में भी कुछ कुछ अनुभव आपको आ सकते हैं जो कि आपके लिए अशुभ फलदायी होने की संभावना बहुत ही ज़्यादा बन रही है। किसी भी प्रकार के जो काम है जो कि प्रॉब्लमेटिक आज आने वाले दो से तीन दिनों में बिल्कुल भी नहीं करना। अगर आप करते हो तो उसमें फंसने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है, स्ट्रेस लेवल आप पर बना रहेगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। सुबह ग्यारह बजकर बीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके सप्तम भाव में भ्रमण करेगा। तो आज का जो दिन है थोड़ा सा सेहत के ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना ज़्यादा आवश्यक होगा। आज के दिन आपका घूमना फिरना हो सकता है, काम के सिलसिले में आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उसके सिलसिले में आपका घूमना फिरना हो सकता है। सुबह के बाद का जो समय है या फिर दोपहर के बाद का जो समय है वो आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। उसी प्रकार आपके पंचम भाव में रवि और वक्री बुध की युति होने जा रही है। तो दो तीन बातें उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान दीजिए। घर के जो लोग हैं उनके साथ आने वाले दो से तीन दिनों में आप, आपकी जो हारमोनी है वह काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार आपके पंचम भाव में ही मंगल और वक्री बुध की भी युति होने जा रही है। ये जो ग्रह योग है आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ पर मिसअंडरस्टैंडिंग होने की संभावना बहुत ही ज़्यादा बन रही है। आपके स्पेंडिंग्स भी काफ़ी हो सकते हैं, आपके खर्चे भी काफ़ी हो सकते हैं। अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हो तो आने वाले दो से तीन दिनों में किसी भी प्रकार के ट्रेडिंग या फिर रिस्क लेके किसी भी प्रकार के ट्रेडिंग बिल्कुल भी नहीं करना। अगर करते हो तो उसमें चूकने की संभावना, फंसने की संभावना बहुत ही ज़्यादा बन रही है। आपका स्ट्रेस लेवल काफ़ी बढ़ा हुआ नजर आएगा। तो रिलेशनशिप का मामला हो या फिर इन्वेस्टमेंट के बारे में किसी भी प्रकार के जो निर्णय है वो आने वाले दो से तीन दिनों में बिल्कुल भी नहीं लेना। इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और उसे और वहीं पर स्थित शुक्र के साथ चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। दोपहर ग्यारह बजकर बीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके षष्ठ भाव में भ्रमण करेगा। तो आज का जो दिन है आपके लिए बहुत ही अच्छा और महत्वपूर्ण और शुभ फलदायी साबित होगा। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ पर आप में और आपके रिलेशनशिप में जो व्यक्ति हैं उनमें काफ़ी अच्छी हारमोनी देखी जाएगी। उसी प्रकार अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हो तो भी आज का दिन बहुत अच्छा और शुभ फलदायी होगा। आज का दिन आपको शांति जिसे हम कहते हैं वो मिल सकती है। दिन आपके लिए काफ़ी अच्छा और महत्वपूर्ण और शुभ फलदायी साबित होगा।
आप ही के चतुर्थ भाव में रवि और वक्री बुध की युति होने जा रही है, जा रही है। तो दो तीन बातें उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान दीजिए। घर के संदर्भ में जो भी काम है वो आने वाले दो से तीन दिनों में आप हाथ में ले सकते हो, वो पूरे होते हुए भी नजर आएंगे। उसी प्रकार आपके घर के लोग होंगे, उनके साथ आने वाले दो से तीन दिनों में कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है। उसी प्रकार आपके चतुर्थ भाव में मंगल और वक्री बुध की युति भी होने जा रही है। ये बात बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आने वाले दो से तीन दिनों में खुद के सेहत के ऊपर ध्यान रखना काफ़ी ज़्यादा आवश्यक होगा। सेहत के बारे में प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस उभर कर सामने आ सकते हैं। घर के जो लोग हैं उनके लिए आपको खर्चे कर, वगैरह करने भी पड़ सकते हैं। घर को लेकर लोगों के साथ आने वाले दो से तीन दिनों में किसी किसी विषय को लेकर विवाद वगैरह होने की भी संभावना काफ़ी ज़्यादा बन रही है। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। दोपहर ग्यारह बजकर बीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके पंचम भाव में भ्रमण करेगा। काफ़ी अच्छा दिन है आपके लिए। घर पर रहना पसंद करोगे, घर के लोगों के साथ दिन बिताना पसंद करोगे और वह आराम आपको मिलेगा भी, घर पर रहना भी होगा। घर के जो लोग हैं उनके साथ आज आपकी हारमोनी भी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। दोपहर के बाद का जो समय है वो भी आपके लिए बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी होगा। जिनके भी आप रिलेशनशिप में हैं उनके साथ आज का जो दिन है काफ़ी अच्छा और मज़े से गुजरेगा। आपके तृतीय भाव में रवि और वक्री बुध की युति होने जा रही है। आने वाले दो से तीन दिनों में खर्चे जो होंगे उसके ऊपर ध्यान रखना, चेक रखना ज़्यादा आवश्यक होगा। अनवांटेड खर्चे होने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है। उसी प्रकार अगर आप ट्रैवलिंग से रिलेट करते हो तो भी आने वाले दो से तीन दिनों में कि जिस कारणवश आप ट्रैवलिंग करोगे वो कारण पूरा नहीं हो पाएगा, तो इसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान दीजिए। उसी प्रकार आपके तृतीय भाव में मंगल और वक्री बुध की भी युति होने जा रही है, तो यहाँ पर भी आपको थोड़ा सा ध्यान देना होगा। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो आने वाले दो से तीन दिनों में मिसअंडरस्टैंडिंग होने की वजह से प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं। हालांकि उनके साथ आपके जो भी रिलेशनशिप में हैं उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है, लेकिन उसी के दरमियान आप दोनों में किसी कारणवश प्रॉब्लम्स आ सकते हैं, मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है और वो काफ़ी बढ़ भी सकती है। तो इन सभी चीज़ों पर ध्यान रखना ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित शुक्र के साथ चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। दोपहर ग्यारह बजकर बीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण करेगा। तो आज का जो दिन है आपके लिए ज़्यादा बिजी डे साबित हो सकता है। जो भी महत्वपूर्ण काम है वह हाथ में ले सकते हो और ले सकते हो और वह पूरे होते हुए भी नजर आएंगे। उसी प्रकार दोपहर के बाद का जो समय है उसमें आप घर पर रहना पसंद करोगे, आराम करना पसंद करोगे और वह आराम आपको मिलेगा भी।
उसी प्रकार आपके द्वितीय भाव में रवि और वक्री बुध की युति होने जा रही है। तो आने वाले दो से तीन दिनों में आपको लाभ तो मिलेंगे, लेकिन उस लाभ का आनंद आप नहीं ले पाओगे। तो यही बात है, क्योंकि कई दिनों से जो लाभ आपको नहीं मिल रहे उसके संदर्भ में कुछ लाभ आपको तो मिलेंगे, लेकिन उसका जो आनंद है वो नहीं ले पाओगे, क्योंकि वह लाभ आपको खर्चे भी करा सकता है। आपके द्वितीय भाव में रवि और मंगल की युति भी होने जा रही है, तो खर्चे के कारण आपके घर के जो लोग हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर प्रॉब्लम हो सकते हैं, विवाद वगैरह हो सकते हैं। इन सभी चीज़ों पर आने वाले दो से तीन दिनों में ध्यान रखना ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। दोपहर ग्यारह बजकर बीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके तृतीय भाव में भ्रमण करेगा। तो दिन आपके लिए काफ़ी अच्छा है, कुछ अच्छे लाभ आज के दिन आपको मिल सकते हैं जो कि महत्वपूर्ण है। पिछले कई दिनों से आपको पैसे के बारे में जो प्रॉब्लम दिक्कतें आ रहे थे वो आज के दिन पूरी तरह से नॉर्मल होने की संभावना ज़्यादा लग रही है। उसी प्रकार दोपहर के बाद का जो समय है उसमें आप घूमना फिरना पसंद करोगे, खास करके आपके जो मित्र परिवार है उनके साथ घूमना फिरना हो सकता है। जो भी महत्वपूर्ण काम है वो दोपहर हाथ में ले सकते हो, वो पूरे होते हुए भी नजर आ, आ, आ रहे हैं। उसी प्रकार आपके ट्रैवलिंग वगैरह होने की संभावना भी काफ़ी ज़्यादा बन रही है। आप ही के राशि में रवि और वक्री बुध की युति होने जा रही है। तो आने वाले दो से तीन दिनों में इन्वेस्टमेंट के बारे में किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण इन्वेस्टमेंट बिल्कुल भी नहीं करना। उसी प्रकार आप ही के राशि में वक्री और बुध के साथ मंगल की युति भी होने जा रही है। अनएक्सपेक्टेड खर्चे वगैरह हो सकते हैं, जहाँ पर आप काम करते हो, नौकरी करते हो, व्यवसाय करते हो, वहाँ पर के जो लोग हैं उनके साथ भी कुछ बातों को लेकर विवाद वगैरह हो सकते हो, तो ध्यान रखिए। और दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, पिछले कई दिनों से आपकी राशि में रवि, मंगल और वक्री बुध जो है उसके कारण आपके आप आपकी जो भावनाएँ हैं वो काफ़ी तीव्रतम हो रही है। छोटी मोटी बातों को लेकर आप बहुत ज़्यादा सक्रिय हो जाते हो या फिर बहुत ज़्यादा रिएक्ट कर जाते हो। इसी वजह से जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहाँ पर के जो लोग होंगे उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है और उसी का परिणाम आपका जो कार्य क्षेत्र है उसके ऊपर भी हो सकता है। तो ध्यान रखिए, स्वयं के भावनाओं के ऊपर कंट्रोल करना ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित शुक्र के साथ ये चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। सुबह ग्यारह बजकर बीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके द्वितीय भाव में भ्रमण करेगा। तो आज का दिन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा और महत्वपूर्ण साबित होगा, शुभ फलदायी भी होगा। आज आपका जो कॉन्फिडेंस है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। दोपहर के बाद का जो समय है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। घर के जो लोग हैं उनके लिए उनके लिए आज आप खर्चे करने आपको आज खर्चे करने पड़ सकते हैं। कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी मिलने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बन रही है। उसी प्रकार आपके व्यय भाव में रवि और वक्री बुध की युति होने जा रही है। तो आने वाले दो से तीन दिन आपके लिए बहुत ज़्यादा स्ट्रेसफुल साबित हो सकते हैं। खास करके अगर इसके पहले आपने कुछ निर्णय लिए थे तो वो निर्णय चूकने के कारण उसका जो खामियाजा है, उसका जो स्ट्रेस है, टेंशन है, वो आने वाले दो से तीन दिनों में आपको आने की संभावना बहुत ज़्यादा बन रही है। उसी प्रकार आपके व्यय भाव में रवि और मंगल की युति भी होने जा रही है। तो अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ भी आने वाले दो से तीन दिनों में प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस हो सकती है और वो ज़्यादा बढ़ भी सकती है। तो ध्यान रखिए, ये बातें बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाती हैं। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वही पर स्थित शुक्र के साथ चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। दोपहर ग्यारह बजकर बीस मिनट के बाद ये चंद्रमा आप ही के राशि में भ्रमण करेगा। तो आज का जो दिन है मिला जुला साबित हो सकता है। दोपहर तक तक का जो समय है उसमें आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकते, थोड़े विवाद भी हो सकते हैं। दोपहर के बाद का जो समय है उस, उसमें आप काफ़ी ज़्यादा शांत नज़र आओगे। जो भी महत्वपूर्ण काम है वो पूरे होते हुए भी नजर आएंगे। उसी प्रकार आपका जो कॉन्फिडेंस है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। आपके लाभ भाव में रवि और वक्री बुध की युति होने जा रही है। तो जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उसमें अगर आप इन्वेस्टमेंट कुछ करना चाहते हो तो आने वाले दो से तीन दिनों में इसके संदर्भ में किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय नहीं लेना। अगर लेते हो तो वो चूकने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है। आपके जो मित्र परिवार होंगे उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर अनबन हो सकती है। उसी प्रकार आपके लाभ भाव में रवि और मंगल की युति भी होने जा रही है। इसके कारणवश प्रत्यक्ष जो आपको लाभ मिलने वाले हैं जिसके बारे में आप बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस कॉन्फिडेंट हैं, वो लाभ वो लाभ आपको नहीं मिलेंगे। आपके जो मित्र परिवार होंगे उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। तो भावनाओं के ऊपर थोड़ा सा ध्यान रखना ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित शुक्र के साथ चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। सुबह ग्यारह बजकर बीस मिनट के बाद चंद्रमा आपके व्यय भाव में भ्रमण करेगा। तो दोपहर तक का जो समय है वो आपके लिए बहुत ही अच्छा साबित होगा। कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। आपके जो मित्र परिवार है उनके साथ मुलाकात हो सकती है। आपके मित्र परिवार में जो महिला वर्ग है उनके साथ गपशप हो सकती है। उन, उनके द्वारा आपको कुछ अच्छी मदद मिल सकती है, सलाह भी मिल सकती है। जो धनु राशि के व्यक्ति जॉबलेस है, जिनको जॉब नहीं मिल रही है, उनके लिए भी आज का दिन बहुत ही अच्छा और महत्वपूर्ण साबित होगा। अनएक्सपेक्टेड लाभ वगैरह मिलने की भी संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है। दोपहर के बाद का जो समय है उसमें आपको लाभ तो नहीं मिलेंगे, लेकिन आपकी जो मानसिक स्थिति है वो काफ़ी शांत और नॉर्मल रहेगी। आपके दशम भाव में रवि और वक्री बुध की युति होने जा रही है। तो जो भी आपका कार्यक्षेत्र है उसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय आने वाले दो से तीन दिनों में बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आपके दशम भाव में रवि और मंगल की युति भी होने जा रही है। तो आपके जो सहकर्मी होंगे उनके साथ आने वाले दो से तीन दिनों में प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं और वो ज़्यादा बढ़ भी सकते हैं। तो इसी के ऊपर थोड़ा सा ध्यान रखना ज़्यादा आवश्यक होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और दोपहर ग्यारह बजकर बीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके लाभ भाव में भ्रमण करेगा। आपके दशम भाव में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। बहुत अच्छा दिन है आपके लिए आज का। जो भी काम आप हाथ में लोगे वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं, वहाँ पर की जो परिस्थिति है वो भी जैसा आप चाहते हो उस प्रकार से देखी जाएगी। उसी प्रकार जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहाँ पर आपके काम की वाहवाह हो सकती है, आपको अच्छी मदद मिल सकती है। अगर आप आपका जो काम है वो चेंज करना चाहते हो, उसमें बदलाव करना चाहते हो या फिर बढ़ाना फैलाना चाहते हो तो भी आज का जो दिन है आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण और शुभ फलदायी होगा। अगर आपका विवाह हुआ है तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ भी आज आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार आपके भाग्य भाव में रवि और बुध, वक्री बुध की युति होने जा रही है। तो आने वाले दो से तीन दिनों में खुद के सेहत के ऊपर ध्यान रखना बहुत ज़्यादा आवश्यक होगा। सेहत के बारे में यदि आपको कुछ संकेत दिखाई दे रहे हैं तो उसके ऊपर तुरंत काम कीजिए। उसी प्रकार आपके भाग्य भाव में रवि और मंगल की युति भी होने जा रही है। तो आने वाले दो से तीन दिनों में आपके जो घर के लोग होंगे, आपके घर के जो युवा रहेंगे या फिर पुरुष वर्ग होंगे, उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर विवाद हो सकते हैं, विवाद थोड़े बढ़ भी सकते हैं, तो उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और रवि पर स्थित शुक्र के साथ चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। दोपहर ग्यारह बजकर बीस मिनट के बाद चंद्रमा आपके दशम भाव में भ्रमण करेगा। तो आज का दिन, आज का जो दिन है आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आज आपका कॉन्फिडेंस लेवल है बहुत ही अच्छा देखा जाएगा। घर के जो लोग हैं उनके साथ भी आज आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है, अगर आप नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो तो इसके संदर्भ में कोई भी बात अगर आप आज के दिन करते हो तो वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। अगर आपको आपका जो बिजनेस है वो फैलाना है, उसमें बदलाव लाना है, तो आज का जो दिन है काफ़ी अच्छा और महत्वपूर्ण साबित होगा। दोपहर के बाद का जो समय है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। जहाँ पर आप काम करते हो, नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, वहाँ पर आपके काम की सराहना भी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार आपके अष्टम भाव में रवि और वक्री बुध की युति होने जा रही है। तो अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो आने वाले दो से तीन दिनों में मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है, छोटी मोटी बातों को लेकर विवाद हो सकते हैं और विवाद काफ़ी बढ़ भी सकती है। तो ध्यान रखिए, खुद के सेहत के ऊपर ध्यान रखना रखना भी ज़्यादा आवश्यक होगा। स्ट्रेस लेवल आपका बढ़ने के कारण आपके सेहत के बारे में प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस आने वाले दो से तीन दिनों में आपको देखने को मिल सकते हैं। उस प्रकार आपके अष्टम भाव में बुध और बुध और मंगल की भी युति होने जा रहे हैं, तो सेहत के ऊपर ध्यान रखना ज़्यादा आवश्यक होगा। मिसअंडरस्टैंडिंग आपके द्वारा हो सकती है या फिर आपके साथ भी हो सकती है, तो ध्यान रखिए। अगर आपका विवाह हुआ है तो आपके जो ससुराल के लोग होंगे उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, तो थोड़ा सा चौकन्ना रहना ज़्यादा आवश्यक होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित शुक्र के साथ ही चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। दोपहर ग्यारह बजकर बीस मिनट के बाद चंद्रमा आपके भाग्य भाव में भ्रमण करेगा। तो आज का तो जो दिन है आपको अनएक्सपेक्टेड लाभ वगैरह मिलने की संभावना बहुत ही ज़्यादा बन रही है। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो उनके साथ आज के दिन कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है। दोपहर के बाद का जो समय है उसमें आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। महत्वपूर्ण काम आप हाथ में ले सकते हो। ट्रैवलिंग वगैरह होने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बन रही है। उसी प्रकार आपके सप्तम भाव में रवि और वक्री बुध की युति भी होने जा रही है। तो अगर आपका विवाह हुआ है तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर टकराव हो सकते हैं। उसी प्रकार आपके सप्तम भाव में रवि और मंगल की युति भी होने जा रही है। तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके सेहत के बारे में भी प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस उभर कर सामने आ सकते हैं। घर के जो लोग हैं उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकते हैं। तो आने वाले दो से तीन दिन आपके लिए रिलेशनशिप के मामले में काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित हो गए। तो दोस्तों, ये था दिनांक 9 अक्टूबर 2021 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस तरह से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और अपना ये जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।